कि मैंने ओर्डिटी फेट लगा लिए और इस पे और डिटी ब्लाप कलर का निल पेंट अप्लाई कर लिया है कि मैं अब भी लगाती तो फिर मुझे ड्राइक करने होने का वेट करना पड़ता हूं म EL finalement जबाओना ओंगे स्टों से कैसे आड करें लिटर से स्टों से डिफान 겁 अठो मैं आप बताओंगी अज कि हम स्टॉंस के से लगाए पहले स्टॉंस सार्ट करते हैं इस टॉंस लगाने के लिए पहले हमें हमें ट्रांस्परीन निल पेड़न निकाल दिर्खना पर एक अ ओर जहाँ पर हमे अप्लाई एक पर अब भी हमें ट्रांस्परेंट नेर्पेंट अप्लाई करना हुँआ फिर हम डॉटिंग टूल से थोड़ा साथ पर ट्रांस्परेंट अप्लाई करेंगे और स्टाउन ठाएंगे ऐसे रख देंगे हम कोई भी कलग कर लगा सकते हैं कि स्टोन आपको जो सीधा हुए उठाना है सीधे साइब से कि यह कैसे उठाना है और रखते जाना है दिखेंगे एक फिंगर पर हुग है यह एक्ना एक चालए यह अच्य सा इस्टे रहें जल्दी से रिवोव ना हो इसके लिए हम और यह अच्छे अपर ट्रांस्परें लिगा देंगे इस पर तो नो साइड कि यह च्छे से लगा रहे है जल्दी से रिमौव नहों दूसरी फिंगर पर लगाएंगे मैंने यहाँ पर दो साइज के स्टोंज रखे हैं अभी कि मिक्सेन मैच कर सकते हैं बड़े और छोटे स्टों में भी बहुत सारे साइज आते हैं कि मैं पहले बिक साइज के रख रहे हूं कि पर ट्रांस्परेंट नेल पेंट अप्लाई करना है कि अचली दूर रखा है इसलिए वो किर रहे हैं कि यह मारे स्टोंज भी कफी है बड़े वाले अब इसके साइड में चोचोड़ी लगा देते हैं कि छोटे वाले बिल्कुल इसली उप जाएंगे हम चाहें तो कलारफुल भी मिक्स कर सकते हैं अभी मैंने सिल्वर लिया है अब चैने सर्फ ऐसे भी लाकर सकते हैं यह दिखिए लग रहा है कि स्टॉन एक ही स्टॉन और रहा हुआ है आज पर हम ट्रांस्परेट टेल्पेंट गैप-गैप में राल देंगे जिसे कि यह स्टे करें कि देख सकते हैं काफी अच्छा लग रहा है कि हम थार्ड वाले पर जानेगे थोड़ा ट्रांस्परेट नेल पर हमें ज्यादा ही लगाना है और हम इसे फड़ाफर फड़ाफुट करना है लाई भी अब हम बड़े वाले कि यह दिर जा रहा है उठाने पर यह हम हाथ से उठा रहे हैं चोटे वाला मैसी उठाएंगे यह दिफ्रेंट हो किया अब चाहते हैं अब चाहते हैं सर्फ एक फिंगर में स्टोंस लगाएं या फिर समय लग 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 लगाएं या फिर सब्सेंट सीम डिजाइर भी लगा सकते हैं है अब आपको कि एक ही बर में आपको दो-तिन आइडियों जाएंगे इसलिए आपको लग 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 लिगाएं अब लग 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 अब चैनल सुर्फ इसना भी लगा सकते हैं अब अब और से थोड़ा से यह तक यह अच्छै सेटी करें ड्रांस फोल लगा लिए बहुत ईजी बहुत प्रेटी भी लग रहें अब क्या है कि किसी नेल पेंड के साथ कर सकते हैं कि अभवाय थंब जिया है थंपे लगाएंगे पहले हम ट्रांस्पिने नेल पेंट रप्लाई कर लें पूरे लिए पर थोड़ी से हम निकाल के लिए अलग से डिप करने के लिए कि डॉटिंग टूल को हम डिप करेंगे कि अस पैसे इस टाइप से इस टच करेंगे आज से इस टच करके उठाएंगे और रखते जाएंगे यह देख सकते हैं मैंने फाइफ फिंगर में डिफ्रेंट राइक है इस पर फिरम इसके स्टिक अच्छी रहा है इसलिए अब ट्रांस्पिन नेट्पेंट अपलाई कर देंगे दोनों सेट से जिसे कि यह जल्दी ना निकले देख सकते हैं मेरी हाथ में प्लाट चिपक गए है निकला के अब लाप को देखते हैं अब लाप पर दाएं चल्लम स्पेंट नीच अश्रक्ति हूं आपको आई जोड़ें अच्छे से एक डिजाइन क्लेर देख लिगा अब आप फाइफिंगर में फाइफ डिजाइन ट्राइब दिखाए आपको कि अभी मैंने इस पॉस्टों लागर दिखाये स्टों म२र स्टों मैं निकाल दीए एक ऋपींगर में सिर्फ रहनmani दिए मैं आपको वक्यू फिंगर में ग्लिटर लागी दखाते कि जस्टिप कर देना है एक्स्टा ज़ार देना है वाकि आप वाश भी कर सकते हैं ऐसे वाश भी हो जाएगा हम इस पर भी चाहिए तो स्टोन लगा सकते हैं तो आप को दिखाऊंगे भी और चाहिए जाती है और यहां जमें इस पर ब्लैक आप्स इस पर यहां रहा है क्ली ट्रेटर्ट अप्लाइए किया है बड़े वहला है यावी स्टोन से इसलिए जल्दी ज़दा वेट इसका ठानी पार है सिर्फ एक स्टोन लगा है यहां दो स्केस्ट पर कि अब दूसरे पर लगाएंगे है कि आप टांस्पिर नियर पर अप्लाई करके जस्ट मैंने ग्लीटर में डिप कर दिया है कि अब दूसरे पर ट्रांस्पिरेंट अप्लाई कर देंगे जिससे कि वह स्टिंग जादा करें इस पर भी चाहे तो स्टॉंस लगा सकते हैं चाहे तो ऐसे रह सकते हैं इस पर हमने च्पटे वाले स्टॉंस लगा है अब बीच में इसमें दो स्टॉंस बड़े में लगाएं जिब तर गीर आए लिया को कोई चेंज करना है तो आप कर सकते हैं इसमें ड्राय होने के बात नहीं उपाएगा इस पर भी हम थोड़ा ज्यादा सा ट्रांस्पिरेंट रप्लाई कर देंगे इससे के ज्यादा दिन स्टे करें अब हमारा लास्ट वाला फिंगर में लेटिल वाला फिंगर वर्षता है नेल में प्राई करना है जस्ट ग्लीटर प्राई करना है यह हमने स्टों फरस्ट में लगाया था वही लगे रहने दिया है फाकी सब पे ब्लाक टलर का नेल पे इन ग्लीटर लगा हुआ है अब इसी को आथे में तो लगा हुआ है यह आधी में लगा हुआ है अधोर सामने ट्रांस्परेंट नेकमेंट निकाल की भी रखाएं स्टॉर्स को लगाने के ला यह बारिक वाली सेट से लेना है तो वो प्लियर उठेगा इस टाइब से एक करके स्टॉर्ण टाएंगे और लगाएंगे आप इसी लिखा पाएंगे जैसे मैं लगाने असी लोग आईगी जहां भी स्प्रेस दिखर है सारे भी लगाना है देख सकते हैं पूरा कवर होंगे है अब इस पर मैचिंग में हम मिटल वाली में स्टॉर्ण रखर थोड़ा मोटे वाला थिक वाला ग्लिटर लगा रहे हैं तो हम इस पर ट्रांस्पिरेंट नेल पेंट लगाएंगे आप जब फिर मैं ट्राय करें तो डारेक्ट ट्रांस्पिरेंट अप्लाई करें अभी क्योंकि मैं दूसरी आट करी थी इसलिए ब्लैक लगावा मैं उसी पर लगा रहे हूं अजै कि डारेक्ट अब ट्रांस्पिरेंट लावके लगाएंगे जधा च्छी खलेव दियाएंगे अब जब ट्रांस्पिरेंट लावके डिप करना है और एक्स्ट्रा को छार दिना है आप देखेंगे इस टैप से हैं इसको हम एक्वल कर लेंगे फिंगर से डाप डाप करके तो इच्छे से स्टिक हो जाएगा आप एए कि एक्स्ट्र हमारे वाटर से निकल जाएगा अब देखिए हम रुकुर सब्सक्राइब लीकिए अप्के ये ड्राइब होने के बाद आप ट्रांस्पेरिट रप्लाई करेंगे तो इच्छा और क्लिर टियर शौँत और नीचे ट्रांस्परेंट नेल पेंट होगा या फैस लिवर क्लर का तो जदा अच्छा है लोग हम नेक्स्ट पे कुछ डिप्रेंट करते हैं हम ट्रांस्परेंट नेल पेंट अप्लाई कर देंगे मेले हमें हमें है है यह भी वह प्रांस्ट लगा रहे हैं इस ट्राइब से अच्किस अरांडिंग में हम लगें स्मॉल वाले इस ट्रांस्परेंट अप्लाई कर रहा है इस पर डिप कर पिछे स्टच करके लगा दे रहे हैं हुआ है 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 वाले स्टॉन ठाने में प्रॉब्लम होती है वह गिर जाते हैं यह आपको इसली स्टिक बजाएगा देखें निचे पिल प्लाग आ रहा है तो अब देखिए ओपर से अपिस पर भी ट्रांस्परेंट लगा देंगे वीच में इसमें बड़े वाला स्टॉन लगा है और उसके साइट से छोटे वाले स्टॉन लगा हैं अब मारी छोटी वाली फिंगर बसते हैं हाँ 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 इस वैंकोश इस अलत तरीकी से तो आधा रागा चाहेंगे तो इसमें हम हाफ कवर करेंगे इस टाइब से बजे हमें भी हम स्टाइब से लगेंगे एक हमने इसमें बड़ा स्टॉन लगा है हुआ कि हम छोटे स्टॉन लगा रहे है अब दिखेंगे इसका लोगी बहुत अच्छा रहे है हुआ है हुआ है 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 चाहर बहुत अच्छे लग रहे हैं अब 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 थम बच रहा है थम पर हम चाहें तो पूरे पर लगा सकते हैं स्टॉन्स या स्पार्कर या आप कुछ भी करना चाहें हम इस पर हाफ पर कर देते हैं कि इसमें हमने बड़े वाले स्टॉंस लगा रहे हैं सेंटर सेंटर में हो गया इसके बाद हम उसमें चोटी में नहीं लगा रहे हैं स्टॉंस स्टॉंस तो स्टॉंस सेंटर नेल पिंट निकाल के रखनें नेल पिंट पर डिप करके उठानें स्टॉंस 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 इस तरीखे से हम लगा है है हम चाहिए उसे पूरा भी फिल्ट कर सकते हैं नीचे का है सब्सक्राइब अपर कर देखेंगे यह बहुत अच्छा लग रहा है सारे अच्छे लग रहे है अपको मैं इस सारे प्रोडेक्स का लेंक नीचे शेयर का दूंगी डिस्टिर्शन पर आ बाति पें सारे प्रोडेक्ट इसली अवेलेबल नहीं है है हमारे चैनल को लाइट लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें हाई क्यों